हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से एनटीपीसी की। एनटीपीसी जो कि ऊपर के लेवल से फिर से करेक्ट होता हुआ नजर आ रहा है। 175, 166 के आसपास ये स्टॉक गया था और वहां से अब देखिए 144 के आसपास जो है काम करता हुआ नजर आ रहा है। तो वीकली चार्ट फ्रेम के ऊपर देखते हैं जल्दी से क्या इसका पैटर्न नजर आ रहा है। तो आप देखेंगे क्लियर एक अप ट्रेंड के अंदर है स्टॉक और एक चैनल को फॉलो करता हुआ ऊपर जा रहा है। करेक्शंस पहले भी इसके अंदर काफ़ी हुई हैं और जो सपोर्ट लेवल्स हैं वो भी हमने पहले भी बताए हैं। और इस टाइप से देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता तो स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छा मोमेंटम बन सकता था। 166 की बजाय ये स्टॉक जो है 190, 182 और 194 के लेवल भी दिखा सकता था, बट स्टॉक जो है वहीं से फिर से रिजेक्ट होता हुआ नजर आया और जो पहली सपोर्ट लेवल थी उसको भी ब्रेक कर दिया। अब नेक्स्ट सपोर्ट लेवल की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल जो है इसका जो बनकर आता है वो लगभग बनकर आता है 141 के आसपास का। अगर 141 के लेवल को भी ये ब्रेक कर देता है तो स्टॉक जो है काफ़ी वीक हो सकता है, जो कि इसे लगभग जो है 130, 131 के लेवल तक भी ले जा सकता है। तो इन लेवल्स के ऊपर आपको बिल्कुल नज़र रखनी है। वीकली आरएसआई देखिए 54 के आसपास की है, जो कि थोड़ी सी वीक पड़ती हुई इस टाइम पर नज़र आ रही है। अगर हम डेली चार्ट फ्रेम पे देखें तो जैसे मैंने आपको दिखाया पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न इन्हीं लाइंस के बीच में स्टॉक जो है काम करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए पहले भी इस ऊपर के लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया और नीचे के लेवल तक आया, अगेन ऊपर गया तो यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया, फिर से नीचे इसी लाइन के ऊपर सपोर्ट लिया, फिर स्टॉक जो है ऊपर के लेवल तक जाता है और यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करता है, फिर से नीचे आ रहा है। फिर शेयर अभी भी एक अप ट्रेंड में है, स्लो मूव करता है शेयर, बट रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो अभी देखिए जो स्टॉक है 143.55 के आसपास का इसने लो बनाया है। 141 पर आपको नज़र रखनी है। अगर 141 को ही ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है 130 के आसपास भी पहुंचता हुआ नज़र आ सकता है। तो इन लेवल्स के ऊपर बिल्कुल नज़र रख के चलिए। अगर आप इसके अंदर किसी भी टाइप की ट्रेडिंग कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए। अगर आपको इसके अंदर फ्रेश एंट्री करनी है तो बिल्कुल आपको 2 आवर्स का चार्ट पैटर्न भी देखना जरूरी है। अगर 2 आवर्स के चार्ट पैटर्न को देखें तो आपको इसके अंदर कोई भी फ्रेश एंट्री तब करनी है जब ये इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकले। 2 आवर्स का चार्ट पैटर्न आपको लगाना है। जब भी स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा तभी आपको इसके अंदर पैसा लगाना है। अदरवाइज क्या होगा कि स्टॉक जो है हो सकता है थोड़ा सा और भी डाउन जाए, हो सकता है यहाँ पर ब्रेकआउट ना करके यहाँ पर ब्रेकआउट दे, तो यहाँ भी ब्रेकआउट देगा, वहाँ पर आपको इसके अंदर एंट्री करनी है और फिर से ये स्टॉक जो है ऊपर के लेवल तक जो नियर बाई जो भी लेवल होगा उस तक पहुंचता हुआ नजर आएगा। तो इन लेवल्स के ऊपर बिल्कुल नज़र रखिए। जो नीचे के लेवल्स हैं सबसे पहला 141 का रहेगा, उसको ब्रेक करता है तो स्टॉक 130 तक जा सकता है। बट एंट्री आपको तभी लेनी है, चाहे फ्रेश एंट्री लेनी है चाहे एवरेज करना है, जब स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा तभी आपको इसके अंदर एंट्री लेनी है। अगर आप पास्ट का भी देखेंगे तब भी आपको इसी टाइप की चीज़ें दिखाई देंगी। जब भी स्टॉक जो है ऊपर से नीचे आता है तो इस टाइप के चार्ट पैटर्न बनते हैं। जब भी ये ब्रेकआउट देता है उसके बाद ही स्टॉक जो है ऊपर जाता हुआ नजर आता है। तो बिल्कुल आपको इन लेवल्स के ऊपर ध्यान रखिए, इन लाइन्स को ड्रॉ करके रखिए, तभी आप इसके अंदर पैसा बना पाएंगे। Thank you, धन्यवाद।